हेलो फ्रेंड्स, ये वीडियो है क्लास वन के admission के लिए। जैसा कि मैंने आपको पहले अपने वीडियो में बताया था कि admission प्रोसेस मार्च के फर्स्ट वीक में स्टार्ट हो जाएगी, बट शायद कुछ टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से ये प्रोसेस अभी तक स्टार्ट नहीं हुई है। और आप सभी जानना चाहते हैं, जल्द से जल्द ये पता लगाना चाहते हैं कि आखिर ये फॉर्म कब से शुरू होंगे। तो इसके लिए एक हमें अपडेट मिली है KVS की रीजनल ऑफिस दिल्ली से। रीजनल ऑफिस दिल्ली ने अपने वेबसाइट पे एक लेटर डाला है रिसेंटली और उसमें उन्होंने पूरी तरह से इस सूचना के बारे में बताया है। इसमें उन्होंने कहा है कि किसी भी तरह की admission प्रोसेस अभी शुरू नहीं हुई है, बट बहुत ही जल्द, यानी कि 10 मार्च की उन्होंने एक टेंटेटिव डेट दी है। 10 मार्च या फिर 10 मार्च से एक दो दिन आगे पीछे, 7 तारीख आज हो चुकी है, 10 मार्च से एक दो दिन हम मान सकते हैं, 11-12 भी हो सकती है, हो सकता है 10 मार्च को भी आ जाए, तक जैसे ही मुख्यालय से यानी KVS हेडक्वार्टर से सूचना प्राप्त होती है वैसे ही सबको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप जानते हैं कि केंद्रीय विद्यालय संगठन में जो admission होते हैं क्लास वन के लिए ये अप्रैल से पहले शुरू हो जाते हैं, लेकिन admission का पूरा कैलेंडर जो है वो केंद्रीय विद्यालय संगठन के मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर से डिसाइड होता है, स्कूल अपने लेवल पर इसमें कुछ नहीं कर सकते। तो रीजनल ऑफिस दिल्ली के इस लेटर के अकॉर्डिंग जो है वो 10 मार्च 2021 तक इसकी सूचना प्राप्त हो सकती है। और साथ ही साथ पेरेंट्स से उन्होंने अनुरोध भी किया है कि वो केंद्रीय विद्यालय संगठन की अपनी जो ओरिजिनल वेबसाइट है kv sangathan dot N I C dot in या फिर जो उनकी रीजनल ऑफिस की वेबसाइट है उसको देखते रहें। तो सभी पेरेंट जो दिल्ली में है वो रीजनल ऑफिस को चेक कर सकते हैं, अदरवाइज आप संगठन की वेबसाइट को भी टाइमली देखते रहें, जिससे जैसे ही admission स्टार्ट होते हैं आपको पता चल जाएगा। इसके अलावा admission शुरू होते ही उसको फॉर्म को किस तरह से अप्लाई करना है वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। आपको डॉक्यूमेंट्स कौन से चाहिए वो ऑलरेडी मैंने अपने वीडियोस में बता रखे हैं, तो आप उन वीडियोस को एक बार देखकर अपने डॉक्यूमेंट्स को तैयार कर लें। Hopefully this helps for you. Thank you friends.